एपिसोड एक्यासी एट वन गावा तुल सीक्रित ये कथा सुनावा ये ही गाथा अम्रित मर्सावा सबके ही आनन्द जगावा जनकपुर में सीता स्वयमवर में उपस्थित होने के लिए मुनि विश्वामित्र, श्री राम, लक्षमन तथा अन्य शिश्य रिशियों के साथ राजा जनक की नगरी पहुँचे सबने स्नान, पूजा, भोजन आदी के बाद विश्राम किया एक पहर दिन शेश था जब लक्षमन जी के मन में नगर देखाने की लालसा जगी किन्तु गुरु विश्वामित्र तथा बड़े भाई राम के सामने अपनी इच्छा प्रगट करने में उन्हें संकोच हो रहा था अंतर यामी श्री राम ने छोटे भाई के मन की दशा जान ली गुरुदेव से लक्षमन के संकोच की बात कहकर उन्होंने उन्हें नगर दिखा लाने की आग्या मांगी और दोनों भाई नगर देखने चले श्याम और गौरवर्ण वाले इन दो रिशिकुमारों का आकरशक रूप देख नगर के बालक जुंड बनाकर इनके पीछे हो लिए इस मनोहारी जोडी ने पीले रंग के वस्त्र धारण किये हैं कमर में लिप्टे दुपटों में तरकश बंधी हैं और हाथों में धनुश वान सुशो भित हैं सिंग के समान पुष्ट ग्रीवा, विशाल भुजाएं, चोडी छाती पर राजमुकता की माला सुन्दर लाल कमल के समान नेत्र जो भी ये रूप देखता है ठगासा खड़ा रह जाता है लखन नह गया लाल साबी सेखी जाई जनक पुर आई यदेखी प्रभु भय बहुरि मुनि हिसकु चाही प्रगट न कहा ही मन ही मुसुकाही राम अनुजमन की गति जानी भगत बचलता ही अभुलसानी परम बिली तस कोचे मुसुकाही बोले गुर नुसासन पाई नाथ लखन पुर देखन चहही प्रभु सकोच डर प्रगट न कहही जोरा उर आयस मैं पावं नगर देखाई तुर तले आवं सुनि मुनी सुकह बचन सपीती कसन राम तुम्हरा कहु नीती धर्म से तु पारक तुम्हताता प्रेम बिवस सेवक सुखदाता जाई देखिया वहु नगर सुखन धान दो भाई करहु सुफल सबके नयन सुन्दर बद न देखाई मुनि पद कमल बंदि दो भाता चले लोक लोचन सुखनाता बाल कब्रिंद देखियती सोभा नगे संग लोचन मनु नोभा पीत बसन परिकर कटिभा था चारु चाप सरसोहत हाथा तन अनुहरत सुचंदन खोरी स्यामल गौर मनोहर जोरी केहरितंधर बाहु विसाला उरहतिरुचिर नागमनी माला सुभग सोन सरसीर रुह लोचन बदन मयंक तापत्रय मूचन कानन ही कनक पूल छबि देही चितवत चित ही चोरी जनुलेही चितवनी चार भी कुटी पर वाकी दिल करेख सुभा जनुचा की रुचिर चोतनी सुभाग सिर मेचक कुण्चित केस नख सिख सुन्दर बन्धुदो सोभा सकल सुदेश देखन नगर उपसुत आये समाचार पुरबा सिन्ध पाये धाय धाम काम सब त्यागी मन हुरंक निधि लूटन लागे निरखि सहज सुन्दर दो भाए होही सुखी लोचन फल पाए जुबती भवन जरोखनी लागे निरख हिराम रूप अनुरागे कहा ही परस परवचन सप्रेते सक्खी इनकोर्ति कामछ बिजेते सुरनरा सुरनाग मुनी माहे सोभा असे कहुं सुनी अतिनाहे बिश्नुचारी भुजबिधि मुखचारी बिकट बेश मुखपंच पुरारी अपर देव असकोन आहे यह छविसखी पट करिय जाहे बयकी सोर सुषमा सदन स्याम गौर सुखधां अंग अंग परवारिय ही कोटी कोटी सतकाम आहें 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 कोटी प्रत्स अंग स्याम ख़क्त रभफ्स आहें आहें झाल झाल